यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा android 12 के अपडेट के बारे में। बेसिकली दोस्तों इस वीडियो में हम तीन पॉइंट की रिगार्डिंग बात करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, android 12 का जो अपडेट है वो इंडिया के अंदर कब तक रिलीज किया जाएगा, उसके रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नंबर टू पॉइंट भैया, android 12 हमें कौन से कौन से डिवाइस के अंदर देखने को मिलेगा, उसके रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और नंबर थ्री पॉइंट, android 12 में आपको कौन से कौन से फीचर्स देखने को मिलेगा, न्यू फीचर्स, उसके रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले हम android 12 का जो अपडेट है वो इंडिया के अंदर कब तक रिलीज़ किया जाएगा उसके रिगार्डिंग। तो भाई अगर आप एंड्रॉयड 9, एंड्रॉयड 10 और android 11 का रोड मैप देखते हो तो भाई इन तीनों ही वर्जन को ना फरवरी से लेके सितंबर के बीच में रिलीज़ किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं android 12 का जो डेवलपर प्रीव्यू अपडेट है, मतलब डेवलपर प्रीव्यू वन से लेकर डेवलपर प्रीव्यू फोर तक, वो भैया हमें देखने को मिलेगा फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई के महीने में। उसके बाद में दोस्तों जून, जुलाई और अगस्त के महीने में देखने को मिलेगा android 12 का बीटा वर्जन। और फाइनली दोस्तों सितंबर, सितंबर के महीने में, मतलब सितंबर 2021 के अंदर हमें android 12 का जो स्टेबल अपडेट है वो गूगल की तरफ से देखने को मिल जाएगा। तो ऐसा दोस्तों होने वाला है कुछ टाइमलाइन। फिलहाल दोस्तों ये ऑफिशियल नहीं है, हो सकता है एक महीने का इधर उधर, मतलब हो सकता है कि जो डेवलपर प्रीव्यू है वो मार्च के महीने, मार्च के महीने से स्टार्ट हो, ऐसा हो सकता है। लेकिन हाईएस्ट पॉसिबल चांस है, मतलब पिछले तीन साल में अगर आप देखते हो तो फरवरी से लेके भैया, मतलब फरवरी के महीने में जो डेवलपर प्रीव्यू वर्जन है वो भैया स्टार्ट हो जाता है। और उसके बाद में जैसा मैंने आपको बताया फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई तक डेवलपर प्रीव्यू वर्जन, उसके बाद में जून, जुलाई और अगस्त में बीटा वर्जन, और फाइनली दोस्तों सितंबर के महीने में जो स्टेबल अपडेट है वो भैया लॉन्च हो जाता है। तो सेम टू सेम हो सकता है हमें android 12 के साथ में देखने को मिले। आप इसको भैया 99% कंफर्म समझ सकते हो। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगर हम android 12 का जो अपडेट है वो हमें कौन से कौन से डिवाइस में देखने को मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं जितने भी popular devices from popular brands like Xiaomi, Realme, Oppo, Vivo या फिर सैमसंग, OnePlus की तरफ से हमें 2021 में देखने को मिलेगा out of the box Android 11 के साथ में, उन सभी डिवाइसेस में आपको android 12 का जो अपडेट है वो भी देखने को मिल जाएगा। और साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं कई सारे ऐसे भी फोन है जो 2020 में लॉन्च हुआ था, उनको भी भैया android 12 का जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मतलब कुछ ऐसे भी फोन है जो एंड्रॉयड 10 के साथ में लॉन्च हुआ था out of the box. For example यहाँ पे अगर हम बात करते हैं रियलमी की, तो Realme 6 Pro, 7 Pro या फिर X3 सीरीज या फिर X50 सीरीज, तो ये स, ये सभी जो फोन है ना ये android 10 के साथ में लॉन्च हुआ था, तो इनको भी भैया जो android 12 का अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। जहां तक बात है Xiaomi की, तो भैया Xiaomi की तरफ से भी काफ़ी सारे फोन है। फॉर एग्जाम्पल Redmi का जो Note 9 सीरीज है उनको जाके android 12 का जो अपडेट है वो देखने को मिलेगा। इसके अलावा और कई सारे डिवाइस है, मैं आपको प्रॉपर तो नहीं बता सकता। और जहां तक बात है सैमसंग, OnePlus की, तो हाँ इनको भी मतलब OnePlus का तो आपको बताइए दो या तीन मेजर अपडेट देखने को मिल जाता है। सैमसंग के भी, सैमसंग के जो फ्लैगशिप फ़ोन है उनको भी मिलेगा। तो बहुत सारे डिवाइसेस को जो है ना android 12 का जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ प्रॉपर अभी जो है ना डिवाइसेस लिस्ट बताना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन हाँ इतना पकड़ के चलो इस साल दो इसमें जितने भी फ़ोन android 11 के साथ में लॉन्च होगा आउट ऑफ द बॉक्स, उनको भैया 110% android 12 का जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। और फाइनली दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे अगर हम android 12 के साथ में आपको क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं फिलहाल ना दो ही फीचर के रिगार्डिंग हमें पता है। सबसे पहला जो यहाँ पे फीचर आपको मिलेगा वो ये है कि android 12 के साथ में अभी आपको इनबिल्ट वीपीएन का जो सपोर्ट है वो देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू XDA डेवलपर्स गूगल ने दोस्तों यहाँ पे जो वायरगार्ड वीपीएन है उसको भैया android 12 का जो लिनक्स कर्नल है उसमें ऐड कर दिया है, ठीक है। तो according to XDA developers Android 12 के साथ में आपको वायरगार्ड इनबिल्ट वीपीएन का जो सपोर्ट है वो देखने को मिल जाएगा। और जहां तक बात है दूसरे फीचर्स की, तो मैं आपको बता दूं android 12 update आने के बाद में जो भी ऐप्स या फिर गेम्स को आप बहुत दिनों तक ओपन नहीं करोगे, मतलब यूज़ नहीं करोगे, मतलब कई बार ऐसा होता है ना कि आपने मान लो कोई ऐप, ऐप या फिर गेम को प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है, उसके बाद में आपने उस ऐप को कई दिनों तक, कई महीनों तक ओपन नहीं किया, तो अगर आप ऐसा काम करते हो तो उसके बाद में वो जो ऐप है वो हाइबरनेट हो जाएगा, ठीक है। मतलब फ़ोन का जो स्टोरेज है उसको भैया फ्री करने के लिए वो जो ऐप है वो हाइबरनेट हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों फिलहाल हमें ये नहीं पता कि वो जो ऐप है क्या वो ऑटोमेटिकली हाइबरनेट होगा या फिर हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन होगा, मतलब मैनुअल ऐसा कोई ऑप्शन होगा जिसके ज़रिए हम उसको कंट्रोल कर सके। तो फिलहाल इसके रिगार्डिंग तो इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन आप, आपको हाइबरनेशन करके एक फीचर ज़रूर से देखने को मिल जाएगा android 12 के साथ में। तो फिलहाल दोस्तों इतने सारे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल थे हमारे पास android 12 update की रिगार्डिंग, तो सभी के सभी मतलब जितने भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास अवेलेबल था उसके रिगार्डिंग मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, मिलता है आपसे अगले वीडियो में वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऐसे ही बने रहो, हमेशा स्मार्ट रहिए।
Now I gotta say goodbye.